Good morning everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और खूब खुश रहो। हर दिन की तरह आज भी यही मेरा Abhilasha है। और आज breakfast में बनने वाला है ये अरबी के पत्तों की बहुत टेस्टी यम्मी सी रेसिपी, जो कि बहुत जल्दी बन जाती है, टेस्टी होती है और स्पेशली इस सीज़न में, रेनी सीज़न में तो अरबी के पत्तों की ढेर सारी रेसिपीज़ बनती हैं, तो उनमें से एक रेसिपी हम बनाएंगे। चलो शुरू करते हैं।
अरबी के पत्तों को पानी से अच्छे से धो करके और पानी सूख जाने दें। तो यहाँ पर मैं तीन बड़े साइज़ के पत्तों का यूज़ कर रही हूँ। अभी मैंने एक बड़ी पीस ली है इमली का पल्प, और इसको कैसे स्टोर करते हैं किसी दिन पूछा था किसी ने, इसको कुछ अलग से तो नहीं करती मैं, ग्लास जार में डाल करके अलमारी में रखती हूँ, फ्रिज में नहीं रखती हूँ। अब इसमें हमने डाला है पल्प में थोड़ा सा पानी, ताकि जब तक हम बाकी की तैयारी करेंगे ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाएगी इमली, फिर इसको हम मसल करके पानी निकाल लेंगे। ये तीन बड़े साइज़ के पत्ते हैं अरबी के, और इनको एक के अंदर एक डाल करके तीनों को इस तरीके से अंदर करके फिर फोल्ड कर लिया। ये जो मोटी डंठल है इसको नाइफ़ की हेल्प से बहुत आसानी से निकल जाती है। इस तरीके से पूरा सीधा लंबा आप कट कर लो, निकल गई। अगर रह जाती है तो फिर क्या करो, एक एक पत्तों को यूज़ करो तो भी बहुत आसानी से निकल जाती है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तीन में तो ये भी होता है कि कई बार एक अंदर रह जाए तो वो इस तरीके से, तो आप देख लो अब तीनों ही पत्तों की मोटी डंठल निकल चुकी है, सिर्फ पत्ते हैं सॉफ्ट से, और इनको एक के ऊपर एक रख लेंगे ताकि ये पूरी अच्छे से हम फोल्ड कर सकते हैं। डंठल हमने साइड में निकाल दी है मोटी वाली। अब ये जो सॉफ्ट पत्ते हैं ये एक के ऊपर एक रखे हुए हैं, तीन पत्तों के थे तो ये छः हो गए हैं इस तरीके से बीच में से काटने के बाद, और इनका रोल बना लेंगे। रोल बनाने से पकड़ में बहुत इजी हो जाती है और फिर नाइफ़ से एकदम पतले पतले लंबे लंबे ऐसे लच्छे जैसे कटिंग हो जाएगी पत्तों की। आपको अरबी के पत्ते एकदम बारीक काटने हैं इस रेसिपी के लिए, और बस जैसे ही लंबे लंबे कटे थे तो वो काफ़ी लंबे थे, गोल सर्कल में थे, तो उनको बीच में से भी ऐसे कट करके निशान लगा दिया तो ये एकदम हाफ हो गए, यानी एकदम बारीक सी कटिंग हो गई है। इसको हम एक बर्तन में ले लेंगे, ये देखिए इस तरीके से। और अब इसके लिए हम तैयारी करेंगे तो अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डालना है इसमें। तो मैंने यहाँ पर अदरक का छिलका निकाला है, हरी मिर्ची और लहसुन ली है, तो इनको हम एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे। इसे हम साइड में रख लेंगे। इसी के साथ ही मैंने lunch की तैयारी भी करनी है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के प्याज, उनका भी पेस्ट बनाया है और इसे भी हम साइड में रख देंगे। फिर टमाटो प्यूरी भी बना ली है, साथ में ताज़ा हरा धनिया पत्ता भी चाहिए। तो जितनी भी चॉपिंग, कटिंग और ये सारी तैयारी है ये मैंने करके साइड में रख लिया है। ये सब तैयारी हो गई कि हम कभी भी कुछ बनाते हैं तो वो बहुत जल्दी बन जाता है। अब ये जो बारीक काटे थे अरबी के पत्ते, इसमें हमने एक चम्मच डाला है अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, अजवाइन डाली है। इसी के साथ एक बड़ा चम्मच जितना सफ़ेद तिल डाला है। इमली जो भिगोई थी पानी डाल करके, उसका मसल करके पानी निकाल कर डाल दिया इमली का पानी। इसमें आप गुड़ डाल सकते हैं, मैंने एक चम्मच चीनी डाली है। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और एक चम्मच ऑयल डालेंगे। वन फोर्थ कप बेसन, वन फोर्थ कप इसमें बाजरे का आटा और दोनों को अच्छे से मिक्स कर देंगे।
और इसकी हम पूरी बाइंडिंग कर लेंगे। पहले मसल लें कि क्योंकि हमने इमली का पानी भी डाला है तो जितने फिर उसके बाद पानी की ज़रूरत हो तो ले सकते हैं। पत्ते भी हल्के गीले से ही थे तो इसलिए मैंने बहुत थोड़ा सा पानी डाला और इन सभी को मिक्स करके ये डो रेडी कर लिया है। डो अब हम रखेंगे साइड में। सबसे पहले हम कढ़ाई में रखेंगे पानी गर्म करने के लिए और उसे ढक देंगे। जब तक यहाँ पानी गर्म हो रहा है, जो स्टीम वाली प्लेट है, इसमें हम एक एक छोटे छोटे से बॉल्स बनाएँगे। जैसे पहले हमने कई बार रेसिपी बनाई है अरबी के पत्तों को हम रोल बनाते हैं, फिर हम स्टीम करते हैं, फिर हम कट कर लेते हैं और फिर हम उसको फ्राई करके खाते हैं या फिर ग्रेवी वाली सब्ज़ी बनाते हैं। यहाँ पर हमें छोटे छोटे से क्यूट से बॉल्स बना लेने हैं और ये बॉल्स अब हम इन्हें स्टीम कर लेंगे। पानी अच्छा गर्म हो चुका था कढ़ाई का और मैंने रखी है वो स्टीमिंग वाली प्लेट और इसमें इसको कवर कर देंगे कढ़ाई को। बस पाँच दस मिनट में बहुत अच्छे से स्टीम में ये पक जाते हैं। तो अगर आपको नाश्ते के लिए बनाना है तो ये जो स्टेज में स्टीम हो चुके हैं, आप इसे तड़का बनाएँगे और इसको नाश्ते में एंजॉय करेंगे breakfast के लिए। जैसा कि हम लोग अड़ू की वो बनाते हैं, वड़ी सेम वैसे ही होता है। यहाँ पर मैंने चेक किया है तो एकदम अच्छे से पक चुका है, यानी पूरा ड्राई हो चुका है और हथेली में दे करके एकदम ठंडा हो गया है। तुरंत ही ठंडा भी हो गया है और पक तो पहले ही गया है स्टीम में। अब हम कढ़ाई में ऑयल गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा डालेंगे नमक, जिससे कि जब हम राई डालते हैं तो बिल्कुल भी उड़ती नहीं है। और इसमें डालेंगे सफ़ेद तिल दो बड़े चम्मच जितना और डालेंगे चिली फ्लेक्स और इस तड़के में डालेंगे हम ये बॉल्स। इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऑयल में हल्के से फ्राई भी हो जाते हैं और सबसे अच्छा टेस्ट लगता है चिली फ्लेक्स और सफ़ेद तिल का, गज़ब का टेस्ट, क्रंची क्रंची से। अच्छे से इनको करारे करारे से ऐसे ऑयल में सेक लेंगे। लास्ट में डालेंगे कटा हुआ धनिया पत्ता और इसे भी हम मिक्स कर देंगे। तो ये जो गर्मा गर्म स्नैक्स बनाना है तो आप इस स्नैक्स के लिए इसको बना सकते हैं। breakfast में हो या इवनिंग टाइम पे खाना है, कोई पार्टी में भी आपको स्नैक रखना है तो आप ये रख सकते हैं। अरवी के पत्तों की रोल वाली जो होती है बड़ी, वो भी अच्छी लगती है और ये भी। अब मैं बना रही हूँ सब्जी तो मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल गरम किया है, इसमें जीरा डाले हैं और डाला है अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद ही हमने डाला है प्याज का पेस्ट और इसे भी मिक्स कर देंगे और इसको भी भून लेंगे अच्छे से। ड्राई होने तक प्याज को पहले भून लेंगे और इसमें इसमें डालेंगे सूखे मसाले, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर, होममेड गरम मसाला। ये रेगुलर चारों मसाले डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टोमेटो प्यूरी डाली है, नमक डाला है, जिससे जो टमाटर है वो जल्दी से पक जाए और मसाला जल्दी से भुन जाए, ऑयल सेपरेट सा होने लग जाए। जब आप देखें कि धीमी आंच में या फिर बीच में तेज़ करते हुए मिलाते हुए अच्छे से आट जो मसाला है वो भुन चुका है, फिर इसमें हम डालेंगे पानी और पानी डालने के बाद जैसे ही इसमें उबाल आने लग जाएगी तो हम इन बॉल्स को इसमें डाल देंगे। ये हमारी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बन जाएगी अरबी के बॉल्स की। और यही अरवी के बॉल्स आप नाश्ते में बना सकते हैं, यानी कि एक रेसिपी से टू इन वन काम कर सकते हैं, जो कि हम लोग वड़ियों में भी ऐसा ही करते थे। पहले बनाओ वड़ी, फिर खाओ और फिर जो बच जाए तो उसके बाद बनाओ सब्ज़ी। अब चूँकि घर में सुबह इस वक्त कोई नहीं था जब मैंने वड़ी बनाई और फिर खाना खाने की ही तैयारी करनी थी, तो फिर मैंने सोचा यही बना लेते हैं। पहले मैंने सोचा था नाश्ते के लिए ये रहेगा, फिर लंच में कुछ और बनाएंगे, फिर मैंने सोचा ये आज ही बना लेते हैं क्योंकि स्कूल से आने के बाद ही शुभम को भी खाना है और हस्बैंड भी आएंगे लंच टाइम पे, तो यही बन गया और सब्ज़ी तैयार है। इसके साथ चावल भी बहुत अच्छे लगते हैं, चपाती तो खैर बनानी ही बनानी है। तो बस यहाँ पर मैं फुलके सेक रही हूँ। आज मेरा काम सुबह से जो शुरू <laughs> हुआ है लगातार ख़त्म होने को नाम ही नहीं ले रहा। जिस दिन घी बनाओ उस दिन तो होता ही है, मलाई भी आज मतलब कल मैंने मलाई निकाल के रखी थी, वो भी सुबह फेंटी थी, अभी आगे दिखाऊंगी मैं। पहले मलाई का काम किया था मैंने, बाद में फिर मैंने ये सारे काम किए, क्योंकि वही होता है कि जिस काम में ज़्यादा आलस आता है वो काम पहले कर लेने में भलाई होती है, वरना जब ये खाना बन जाता ना फिर आलस आता है, फिर सोचते हैं कल बना लेंगे घी, हमेशा फिर ऐसा ही रह जाता है। तो इसलिए मैंने सोचा था कि आज पहले वो करूँगी, इसलिए आज खाना बनाने में लेट हुआ मुझे। लेकिन किसी और को तो इतनी जल्दी थी ही नहीं ना, तो शुभम को स्कूल से भी जल्दी आना है ना ही हस्बैंड को। शुभम को सुबह आज मैंने बंद गोभी की सब्ज़ी दी थी, पत्ता गोभी मटर बस छौंक दिए थे बिना आलू के, थोड़े से बिल्कुल। बड़ा जो लंच बॉक्स में ज़रा सी सब्ज़ी बनानी होती है, बनानी ज़रा सी होती है, लेकिन तामझाम तो पूरे होते हैं ना, चाहे उतनी सी सब्ज़ी बनाओ एक कटोरी चाहे <laughs> चार कटोरी, मतलब वही उसकी भी रोटी सब्ज़ी थी। अब लंच थाली लगाते हैं, गर्मा गर्म फुलके हैं, राइस है और अरबी की ग्रेवी वाली सब्ज़ी है, सैलड है। तो आज हमारा सिंपल और टेस्टी वाला लंच है ये। और आप लोगों ने क्या बनाया ये तो अब मैंने कल बहुत सारी रेसिपी सुनी है नई। ये है AGARO का स्टैंड मिक्सर और इसमें मैंने लगाया है हुक और हमें मलाई फेंटी थी। ये काम मैंने सुबह ही कर लिया था। मलाई कल रात में ही फ्रिज से बाहर निकाल के रख दी थी। मैं एक बड़े बोल में निकाल के रखती हूँ और उसको मैंने पॉट में ट्रांसफ़र कर लिया था। और अब जैसे ही इसमें लगा देंगे ऊपर से लिड, ताकि जो मलाई फेंटेंगे तो फिर बाहर नहीं आएगी। पहले मलाई फेंट ली है और सॉफ्ट हो जाती है जब आप फ्रिज से रात में निकाल के रख देते हैं, सुबह फेंटना है तो, अगर रात में फेंटना है तो सुबह निकालती हूँ मैं फ्रिज से। अब इसमें फेंटने के बाद मैंने डाला है एक बॉटल पानी और पानी डाल करके एक बार फिर से इसको फेंट लेंगे। मलाई में मैंने इस बार दही भी डाली है, हर बार मैं नहीं डालती थी, काफ़ी दिनों से पहले डाला करती थी। अभी इसलिए क्योंकि मुझे लग रहा है मैं 22-25 दिन बाद आज बना रही हूँ ये, तो इसमें किसी तरह की स्मेल ना आई, इसलिए मैंने इस बार मलाई में दही डाली थी। तो खट्टे वाला जो रहता है ना टेस्ट, वो रहता है, मतलब स्मेल नहीं रहती है। और फ्रिज में रखा हुआ था और बस सभी से फेंट लिया, क्योंकि थोड़ी थोड़ी सी मलाई रहती है और वो हर थोड़े दिन में काम करो, इसलिए <laughs> इस बार मैंने काफ़ी लंबे टाइम के बाद बनाया है। मलाई फिट चुकी है, मिनटों में ही ये काम आसान हो जाता है। हाथों से करने में अब इलेक्ट्रिक वाले कामों में तो फ़र्क रहता ही है। झटपट से ये काम हो गया, पूरा मक्खन देखो सेपरेट हो गया है और जो मैंने पानी डाला था एक बॉटल वो पूरा अलग हो गया है। तो ये बटर मिल्क हो गया है और वहाँ पर दूसरे बर्तन में है बटर। तो आप सफ़ेद मक्खन यदि यूज़ करते हैं खाने में तो ये निकाल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया एकदम फ्रेश घर का बना हुआ और ये बटर मिल्क जैसा आप चाहो वैसे यूज़ कर सकते हो। दही डालने की वजह से मट्ठा बिल्कुल टेस्टी वाला रहता है। और बस अब इसे रखा है गर्म करने के लिए और इंडक्शन में, ताकि इस, मैं इसी बर्तन में बनाती हूँ। घी हमेशा ये फिक्स है मेरा और इंडक्शन में ही यूज़ करती हूँ। <laughs> इंडक्शन कहाँ है? इंडक्शन गायब है, आपका इंडक्शन दिखाई नहीं दे रहा। ये देखो, जब घी बना रही होती हूँ तो हमेशा इंडक्शन बाहर आता है <laughs> सामने आता है एक्चुअली। और जब मैं सुबह कुछ काम कर रही होती हूँ घर में, दूध चाय शुभम का टिफ़िन, ये इंडक्शन यहीं रहता है। और जैसे ही मक्खन मेल्ट हो चुका है, बीच बीच में उसको हिलाती गई और ये घी तैयार हो चुका है। घी को छानना है तो मैंने डायरेक्ट कैन में ही छान लिया है, जिसमें हम स्टोर करके रखते हैं और छोटी सी घी दानी है जिसे हम डेली यूज़ में निकालते हैं। तो इसको मैंने रख दिया था, सबसे पहला काम मैंने यही किया था और फिर इसे साइड में रख दिया था क्योंकि ये गर्म था। और यहाँ घी के बर्तन भी मैंने सब साफ़ कर लिए थे पहले ही। और उसके बाद बनाया है ये अरबी के बॉल्स और पत्तों के, और फिर शुरू किया था लंच की तैयारी। अब लास्ट में ये पूरी किचन क्लीनिंग हो चुकी है, सारे बर्तन धुल लिए हैं। पहले ही मैंने घी वाले इसीलिए धुल के साइड में रख दिए थे। अब ये ठंडा हो चुका है घी एकदम, अब इसका ढक्कन बंद करके रख देंगे अलमारी में। तो इसमें ही मैं स्टोर करती हूँ।
मैंने देखा है कि पूरे साल जितने भी व्रत होते हैं, या तो वो पतियों के लिए होते हैं या फिर बेटों के लिए होते हैं। उनकी लंबी आयु, उनकी तरक्की, उनके स्वास्थ्य के लिए, बेटों के लिए, पति के लिए। लेकिन कोई भी एक भी व्रत पूरे साल में बेटी के लिए नहीं होता। कभी मैं सोचती हूँ कि अगर माँ के व्रत रखने से आयु लंबी हो सकती है बेटे की, पति की आयु लंबी हो सकती है और तरक्की हो सकती है, उनका स्वास्थ्य अच्छा हो सकता है, जीवन में प्रोग्रेस करेंगे, हेल्थ अच्छी रहेगी, तो उनकी ही संतान बेटी भी होती है। अगर एक व्रत पूरे साल में एक दिन का ऐसा व्रत बनाया जाए, वैसे तो लोग कहते हैं कि जो भी व्रत संतान के लिए है वो बेटे के लिए और बेटी के लिए बराबर है, नहीं, लेकिन उसमें साफ साफ बेटे के लिए होता है, उसकी लंबी आयु और उसकी तरक्की के लिए, सेहत के लिए। मैं चाहती हूँ, मेरा ऐसा इच्छा है कि बेटी के लिए कोई साल में एक व्रत होना चाहिए, माँ जिस व्रत को रखे कि मेरी बेटी के साथ कभी कुछ गलत ना हो, जो उसके साथ गलत करे उसका ईश्वर सर्वनाश करे, क्योंकि इस दुनिया में हम तुम तो कर ही नहीं पा रहे हैं। तो ये ऐसा एक व्रत जिसमें इतनी पावर हो कि माँ वो व्रत रखे अपनी बेटी की सुरक्षा के लिए, कि कोई उसके साथ गलत ना करे, कभी भी उसके साथ गलत ना हो जाने अनजाने, और किसी ने किया तो उसका सर्वनाश ईश्वर करे। और दूसरा कि जब हम बेटी को किसी दूसरे परिवार में देते हैं, क्योंकि बेटों की जो व्रत किया जाता है ना, उसमें छुपा ये भी होता है कि बेटी की अच्छी नौकरी लगे, अच्छी उसकी तरक्की हो, तो बेटी को तो नौकरी लगने के बाद भी एक पॉइंट रह जाता है कि हमें उसे पराए घर भेजना है। तो जब हम बेटी को पराए घर भेजें, किसी दूसरे के घर भेजें, किसी दूसरे के हाथ सौंपें, इस भरोसे के साथ कि अब यहाँ से वो वहाँ जा रही है और वो उनका ख्याल रखेंगे, तो इस व्रत में ऐसी पावर हो कि जब हम बेटी को दूसरे घर भेजते हैं, दूसरे के पास भेजते हैं, तो वो उस हमारी बच्ची का सच में पूरा ख्याल रखें, उसके हर सुख दुख में उसके साथ रहे। इसकी एक व्रत से जो पावर आए तो हमारी बेटियों का भविष्य अच्छा हो, उनकी लाइफ सिक्योर हो, उनकी सिक्योरिटी के लिए एक व्रत होना चाहिए। क्या कहना है? सभी लोग चाहते होंगे ना ये सुनकर कि हाँ कोई तो एक दिन व्रत होना चाहिए, माँ अपनी बेटी के लिए रखे और बेटी की सुरक्षा और उसकी समृद्धि के लिए और उसकी आगे के जीवन के लिए, सुरक्षा के लिए और उसकी सेहत के लिए। लेकिन एक और भी बड़ी मज़ेदार सी बात है कि ये जो व्रत होते हैं पति और बेटों के लिए, ये करता कौन है? स्त्री, पत्नी के रूप में और माँ के रूप में। तो एक जो पत्नी पति के लिए व्रत रखती है, एक माँ अपने बेटे के लिए व्रत रखती है, सबसे पहले तो वो खुद एक बेटी होती है, और जब तक वो बेटी होती है आज तक एक व्रत उसके लिए, एक दिन उसके लिए, नाम के लिए नहीं किया गया उसके घर परिवार में। लेकिन वो उसने नए पीढ़ी में आई और नए जनरे वो अपने नए जीवन में आई और अपने पति पत्नी बन के, तो पहले साल से शुरू हो गया करवा चौथ। <laughs> मतलब कहने का ये, और बच्चा धरती में आया कि तुरंत शुरू हो गया हर छठ का व्रत। यानी कि औरत पत्नी बन गई, माँ बन गई, तो व्रत शुरू हो गया उसके। और यही औरत जो पहले जितने भी साल रही होंगी, क्योंकि इसकी तो काउंटिंग हर लड़की के जीवन का अलग अलग है, जितने भी साल रहे अपने परिवार में बेटी बनकर, तो उनके लिए कोई भी व्रत ना रखा, किसी ने ना रखा। तो इस विषय में मैं चाहती हूँ कि चर्चा हो, लोग जागरूक हों <laughs> और सोचें कि भाई उस व्रत में इतनी ताकत है, पत्नी के व्रत में, एक बेटे की माँ के व्रत में इतनी ताकत है कि उसकी अच्छी नौकरी के लिए भी व्रत रखे जाते हैं, लड़के की नौकरी लगे, तो ये वाली ताकत भी मिल जाए माँ को कि बेटी जिस घर परिवार में जाए कोई अच्छा घर, अच्छा वर, अच्छा परिवार मिले, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यार, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और बेटी की सुरक्षा के लिए। तो ये पावर एक व्रत में हो तो कितना मज़ा आए ना, फिर सभी माएँ ये व्रत ज़रूर रखना चाहेंगी। तो आज मुझे इस बारे में ज़रूर बताओ सभी लोग कि आपकी क्या इच्छा है, इस बारे में आपका क्या कहना है। आज का वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye, take care.